हेलो फ्रेंड्स, तो आ जाइए आज की वीडियो में। पहली वीडियो हमने करा दी है जो कि पचास क्वेश्चनों की वीडियो रही थी हमारी पहली क्लास, उसे एक बार आप अवश्य देखें। तो आज की वीडियो में भी हम पचास क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे और हमारा इस भारत प्राचीन भारत के में चार सौ प्लस क्वेश्चनों का टारगेट है। तो चलिए पचास क्वेश्चन की मैंने वीडियो करा दी और पचास की अब करने वाले हैं। तो शुरुआत करनी है इक्यावन प्रश्न से, यानी इक्यावन वाले प्रश्न से। तो देखिए इक्यावन प्रश्न क्या कह रहा है कि भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिखा गया है। किससे लिखा गया है? ऋग्वेद से, मत्स्य पुराण से, भगवत गीता से या मुंडकोपनिषद से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर डी, मुंडकोपनिषद उपनिषद से लिखा गया है। ठीक है, अगला सवाल देखिए नंबर बावन, आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी, किस पे आधारित थी? शिक्षा पे, जन्म पर या व्यवसाय पर या प्रतिभा पर? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फिर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर सी। क्या हो जाएगा? नंबर सी, व्यवसाय पर आधारित थी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से था? राई, गेहूं, जौ जिसे हम यव कहते हैं, या जई जिसे हम ओट कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जौ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से ऋग्वेद काल के दौरान किसकी जानकारी नहीं थी? संयुक्त परिवार प्रणाली की, कृषि की, वर्ण व्यवस्था, जाति की या विवाह प्रथा की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, वर्ण व्यवस्था। अगला देखिए, जुरासिक काल का माना गया पूरी तरह तैयार वृक्षीय फॉसिल कहाँ पाया गया है? पिथौरागढ़, छत्तीसगढ़, रामगढ़ या बहादुरगढ़? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नंबर बी। यज्ञ सूत्र निम्न में से किस वेद में है? सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद? तो इसका राइट आंसर होगा आपका नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार यानी मुखिया के चुनाव में शामिल होती थी? समिति, सभा या गण या विधाता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर ए। ठीक है, नंबर ए।
सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? खरोष्ठी, अज्ञात, ब्राह्मी या तमिल? तो इसका यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा नंबर बी, अज्ञात। ठीक है। निम्नलिखित वैदिक संहिताओं में से भारतीय संगीत का उद्गम किसमें से खोजा जा सकता है? ऋग्वेद, सामवेद या यजुर्वेद या अथर्ववेद? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नंबर बी, नंबर बी। अगला देखिए, उपनिषद शब्द का शब्द शाब्दिक रूप से यह अर्थ होता है ज्ञान या बुद्धिमत्ता या पास बैठना या सरस्वत पाठ यानी पठन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Number C, number C. अगला देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता का गोदी बाड़ा लोथल यहाँ स्थित है, यानी कहाँ स्थित है? गुजरात, पंजाब या पाकिस्तान या हरियाणा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गुजरात। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? गुजरात। अगला देखिए, आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? उत्तर प्रदेश, बंगाल, सप्त सिंधु या दिल्ली? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी सवाल, सप्त सिंधु। अगला देखिए, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी कृषि, व्यापार, चाक पर बनाए गए मिट्टी के बर्तन या फिर बढ़ईगिरी। बढ़ईगिरी हम जिसे लकड़ी के जो लकड़ी से औजार बनाते हैं उसे बढ़ईगिरी बना कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए हो जाएगा। ठीक है, क्या है? कृषि। उनकी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था की ताकत क्या थी? कृषि थी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस देश ने भारत से मोहनजोदड़ो से प्रसिद्ध नर्तक कन्या की प्रतिमा वापस ले देने के लिए कहा है? बांग्लादेश, भूटान, चीन, पाकिस्तान। तो इसका राइट आंसर होगा नंबर डी। अगला देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? चट्टान कटौती की वास्तुकला या बंदरगाह या कपास की खेती या फिर मिट्टी के पात्र। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिट्टी के पात्र।
मंत्र पढ़ रहा है।
तो अगला सवाल देखिए बच्चों, महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था? कथा, सरिता, सागर या जय संहिता या राजतरंगिणी या भारत कथा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जय संहिता। महाभारत का पुराना नाम क्या था? जय संहिता। अगला देखिए, निम्नलिखित वैदिक संहिताओं में से भारतीय संगीत का उद्गम किस में से खोजा जा सकता है? ऋग्वेद में से, सामवेद में से या यजुर्वेद या अथर्ववेद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर बी, सामवेद में से।
अगला देखिए, जिस मनीषी यानी पंडित ने दक्षिण भारत का आर्यीकरण किया वे कौन थे? याज्ञवल्क्य या वशिष्ठ या अगस्त्य या विश्वामित्र, ये बताइए कौन से ऋषि थे? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? नंबर सी अगस्त्य ऋषि। ठीक है। सिंधु घाटी का कौन सा एक स्थल पाकिस्तान में है? लोथल, कालीबंगा या आलमगिरीपुर या हड़प्पा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा, जो कि कहाँ पर है? एक स्थल का पाकिस्तान में। प्राचीनतम भारतीय सभ्यता का नाम बताइए। सिंधु घाटी सभ्यता या मेसोपोटामिया सभ्यता या मिस्री सभ्यता, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ए, सिंधु घाटी सभ्यता। अगला सवाल देखिए बच्चों, विषम शब्द ज्ञात कीजिए। सामवेद, यजुर्वेद, विष्णु पुराण या ऋग्वेद। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, विष्णु पुराण। अगला सवाल देखिए, विशाल स्नान सागर ग्रेट बाथ कहाँ मिला था? हड़प्पा में या लोथल में या फिर चन्हूदड़ो में या मोहनजोदड़ो में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। ठीक है, मोहनजोदड़ो में मिला था। अगला देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? विष्णु की, पशुपति की या इंद्र की या ब्रह्मा की। तो यहाँ से इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर बी। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक सिंधु घाटी सभ्यता की खोज करता थे? लॉर्ड बूली या दयाराम साहनी या बी एस अग्रवाल या फिर ए एल बासम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, दयाराम साहनी। तो अगला सवाल देखिए बच्चों, निम्नलिखित का मेल कीजिए। यहाँ पे हमको मिलाना है। तो मोहनजोदड़ो, स्टैचू ऑफ प्रीस्ट या हड़प्पा पतन या कालीबंगा हल्के चिन्ह या लोथल ग्रेट बाथ। तो यहाँ से देखिए इसका राइट आंसर वैसे तो ए ऑप्शन होगा, क्योंकि जो मोहनजोदड़ो है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? ग्रेट बाथ के लिए। और जो हड़प्पा है वो statue of uni of priest के लिए, और कालीबंगा है जो हल्के चिन्ह के लिए, ये तो सही है। और जो डी है वो किसके लिए? पतन के लिए। ठीक है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ए हो जाएगा। अगला देखिए, उपनिषद क्या है? महाकाव्य, बी कथा संग्रह, सी हिंदू दर्शन का स्रोत या कानून की पुस्तक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, हिंदू दर्शन का स्रोत। अगला देखिए, कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अथर्ववेद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर बी, धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है यजुर्वेद। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस वेद में जादू, चमत्कार तथा मंत्र दिया गया है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद। तो इसका राइट आंसर होगा डी, अथर्ववेद में जादू टोनों के बारे में मंत्र दिए गए हैं। अगला, सिंधु घाटी सभ्यता में बृहत्स्नानागार। अगला सवाल देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में बृहत स्नानागार या विशाल स्नानघर निम्नलिखित में से किस नगर में पाया गया है? लोथल, मोहनजोदड़ो या मिताथल या कालीबंगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी, मोहनजोदड़ो में। अगला देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में धौलावीरी निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? चट्टान से निर्मित स्थापत्य के लिए या बंदरगाह के लिए या जल संरक्षण के लिए या मिट्टी के पात्र के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, जल संरक्षण के लिए। अगला सवाल देखिए, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? इंद्र, बी अग्नि, सी पशुपति, डी विष्णु। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, इंद्र। गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहाँ लिया था? पटना, कुशीनगर या वाराणसी या सारनाथ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B option, Kushinagar. अगला सवाल देखिए, तो देखिए सवाल, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के अवशेष संकेत देते हैं कि ये शानदार योजनागत अच्छी तरह से मनाई गई थी कृषि नगरें, धार्मिक नगरें, व्यापारिक नगरें या तटीय नगरें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, व्यापारिक नगरें। अगला सवाल देखिए, वैदिक काल में आठ प्रकार के विवाह प्रचलित थे, इनमें से कौन प्रेम विवाह था? ब्रह्मा विवाह, गंधर्व विवाह, देव विवाह या आर्ष विवाह। तो कौन सा प्रेम विवाह हो जाएगा इसमें? ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या है? गंधर्व विवाह। अगला देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में लोथल निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध था? चट्टान से निर्मित स्थापत्य के लिए, बंदरगाह के लिए, कपास की खेती के लिए या मिट्टी के पात्र के लिए। ये तो मैंने अभी कराया था, रिवीज हो गया है, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? बी सवाल, बंदरगाह के लिए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वेद वेदयत्री का भाग नहीं है? A option Rigveda, B option Yajurveda, C option Samaveda, D option Atharvaveda. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी सवाल अथर्ववेद। अगला देखिए, हड़प्पाई स्थल मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? चेनाब, सतलज, रावी या सिंधु? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चेनाब। ठीक है, चेनाब। अगला देखिए, किस नदी के निकट ऋग्वेद सभ्यताएं सबसे अधिक स्थित थीं? A option Narmada, B option Saraswati, C Ganga, D Godavari. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B option Saraswati. अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस हड़प्पा केंद्र के बारे में माना जाता है कि मेसोपोटामिया के साथ सीधा समुद्र व्यापार था? धौलावीरा या लोथल या फिर कोट दिजी या रोपड़। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लोथल। ठीक है, लोथल। अगला देखिए, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? सातवां मंडल, आठवां मंडल, नौवां मंडल या दसवां मंडल? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, नौवां मंडल। अगला देखिए, भारत का कौन सा क्षेत्र एक समय अवंतिका के नाम से जाना जाता था? अवध, रुहेलखंड, बुंदेलखंड या मालवा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मालवा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस हड़प्पा कालीन स्थल से हाल का टेराकोटा प्राप्त हुआ? धौलावीरा, बनवाली, हड़प्पा या लोथल? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नंबर बी ऑप्शन बनवाली। अगला देखिए, निम्नलिखित में से वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंबिसार की हत्या की? ठीक है, बिंबिसार एक बहुत महान राजा था। तो A option Ashoka, B Ajatashatru, C Kanishka या डी सिमुख। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, अजातशत्रु ने अपने पिता को मारकर राज सिंहासन पर बैठा था।
अगला सवाल देखिए, किस प्रकार का मृदभांड यानी पॉटरी भारत में द्वितीय शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया है? ए ऑप्शन चित्रित धूसर बर्तन, बी ऑप्शन उत्तरी काले पॉलिश युक्त बर्तन, या सी गेरू रंग वाले मृदभांड, या डी काले और लाल बर्तन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है, उत्तरी काले पॉलिश युक्त बर्तन। अगला देखिए पंचानवे, राजस्थान में माउंट आबू पर दिलवाड़ा मंदिरों का निर्माण निम्नलिखित में से किस धर्म के अनुयायियों द्वारा किया गया था? बौद्ध, B Jain, C Hindu, D Sikh. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, जैनों ने किया था। अगला देखिए, जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? अरिष्टनेमि, पार्श्वनाथ या अजितनाथ या ऋषभ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, ऋषभ। अगला देखिए, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है जैनों का, बी ऑप्शन बौद्धों का, सी सिखों का, डी हिंदुओं का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नंबर बी। अगला देखिए, महावीर की माता कौन थी? यशोदा, अन्नौजा या चेटक या त्रिशला। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, त्रिशला। अगला बताइए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? सही विश्वास, सही ज्ञान या सही दृष्टि या सद आचरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सही दृष्टि। अगला देखिए, जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म दोनों ही निम्नलिखित में से किसमें विश्वास नहीं करते हैं? यज्ञ, मुक्ति, जाति या कर्मकांड। तो इस वाले ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो ये आपकी क्लास दूसरी थी। अगली वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे क्लास तीन। इसमें से एक सौ एक पैसे यानी फिर उसमें पचास वीडियो का पचास क्वेश्चनों का संग्रह होगा। तो ये प्राचीन भारत की मुख्य मुख्य क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं और हमारी ये वीडियो रोज़ सुबह दस बजे तक आ जाएगी यूट्यूब पे, तो आप ज़रूर देखें। अगर वीडियो पे आप नए हो तो वीडियो को एक बार लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।